जय हिंद फ्रेंड्स। इंग्लिश में कहावत है कि Rome was not built in a day. कहावतें सुनना और कहावतों को सामने घटते हुए देखना दो अलग अलग बातें हैं। 2017 में मोहम्मद शाह फैजल और हम लोगों ने मिलकर दिल्ली में एक प्लान बनाया कि Pune में एक सेंटर डालते हैं सिविल सर्विसेज का, और फिर भगवान की महिमा रही कि वो सेंटर शुरू हुआ सदाशिव पेट पे। और आज बड़ा अच्छा दिन है कि जब मैं अनाउंस कर रहा हूं तो बारिश हो रही है और बादल गड़गड़ा रहे हैं, शायद हंस रहे हैं, खुशी है कि बिल्कुल सही कह रहे हो। और फिर हमने एक स्टूडेंट से शुरुआत की, एक, और आज 18, 19, 20, 21, 22, 5 साल में हमने अपने रिजल्ट दिए, अपने, हमने किसी से मांगे नहीं, किसी से खरीदे नहीं, किसी से लिए नहीं, अपने रिजल्ट दिए। और एक बड़ी अच्छी घटना यह घटी कि Kanpur और Pune का बैच फुल हो गया है। तो मैं Kanpur और पूना के स्टूडेंटों को thank you बोलना चाहता हूं कि आपने हमारे ऊपर भरोसा किया, फेथ किया। IQRA एक वन स्टॉप सोल्यूशन है जो अपने एस्पिरेंटों का पूरा ध्यान रखती है। Mains test series, prelims test series, quality improvement और न जाने क्या क्या। और सबसे बड़ी बात, सबसे बड़ा जो पक्ष है उसका, जो सबसे इंपॉर्टेंट पहलू है वो ये है कि सब कुछ एक रेंज में है, सब कुछ एक रेंज में है, रेंज में मतलब कोई ऐसी चीज नहीं जो किसी के रेंज के बाहर है। तो Kanpur का सेंटर और Pune का सेंटर फुल हो चुका है। इस बात का अनाउंस करते हुए हम मुझे बहुत खुशी हो रही है। लेकिन एक मौका है कुछ लोगों के लिए जिन्होंने हमें मेल किया, WhatsApp किया, मैसेज किया कि हमारा एडमिशन करा दो, ये करा दो, ऐसा करा दो। एक मौका है उन लोगों के लिए जो अभी एडमिशन चाहते हैं, उसके बाद कम से कम हमें मैसेज मत करो और हमें फोन मत करो। 29 July 2023 ये लास्ट डेट है Pune और Kanpur में इस ईयर के एडमिशन के लिए।
इन सबके साथ साथ एक बड़ी अच्छी खबर यह है कि करीब 410 लोगों की रिक्वेस्ट है। वैसे तो बहुत सारे लोगों की है, पर ये लोग एनरोलमेंट करा चुके हैं कि सर UPPCS का भी कुछ होना चाहिए सर, मतलब एनरोलमेंट Registration करा चुके हैं, 500 रुपए जमा कर चुके हैं कि सर UPPCS पे भी कुछ करो सर। तो एक बहुत बड़ी अनाउंसमेंट ये है, बहुत बड़ी, कि IQRA अपना UPPCS का बैच शुरू करने जा रही है 1 अगस्त से। अपना वो UPPCS का बैच शुरू करने जा रही है। ऑनलाइन जो फीस है वो 15,000 है और ऑफलाइन जो फीस है वो 50,000 है, प्लस NCERT इंक्लूड है। इसमें फायदा यह है कि अगर आप ऑफलाइन एडमिशन लेते हो तो ठीक है, आप ऑनलाइन करो। जैसे आप ऑनलाइन अगर ले रहे हो तो आपको ऑफलाइन का एक्सेस नहीं मिलेगा, लेकिन अगर आप ऑफलाइन ले रहे हो, कभी आपका मन हुआ कि नहीं सर अब घर जा रहे हैं, घर पे बैठ के एक महीना पढ़ेंगे, 2 महीने घर पे बैठ के पढ़ेंगे, तो ऑफलाइन लेने पर आपको ऑनलाइन का एक्सेस मिल जाएगा और जब आप चाहेंगे तो आप क्लास में आके क्लास भी अटेंड कर लेंगे। NCERT इस पूरी फीस में इंक्लूडेड है। अब इससे बड़ी अनाउंसमेंट IQRA नहीं कर सकती है। ये सारा खेल है UPPCS के लिए। एक बड़ी अच्छी डिमांड, एक बड़ी अच्छी रिक्वेस्ट, एक सैंपल सर्वे, एक Registration कि साहब हम UPPCS करना चाहते हैं, हम लोग ज्वाइन करना चाहते हैं। और काफी सारा एडमिशन पश्चिमांचल के बेल्ट से है, आगरा से है, अलीगढ़ से है, रामपुर से है, मुजफ्फरनगर से है, बहुत सारे लोग गोरखपुर से हैं, बिहार के बड़े सारे लोग हैं। बिहार में तो खैर सिविल सर्विस वाले में ज्यादा है, लेकिन इधर ये सारी बेल्ट के लोग बहुत ज्यादा है। उन सबको बहुत बहुत धन्यवाद। आप सबका स्वागत है। <clears throat> आपने IQRA पे भरोसा किया, IQRA आपके भरोसे को कभी नहीं तोड़ेगी। जय हिंद।
Thank you, Ojha sir. Thank you so much for your time.